कि हलो एवरीवन चलिए कि सीजी पीएस्टी प्रारंफिक परिक्षा के पेपर टू अर्थात एप्टिटिट्योड टेस्ट या जिसे सी सेड्ड भी कहा जाता है सिविल सर्विसेस एप्टिटिट्योड टेस्ट की डिटेल्ड एनालिसिस को शुरू करते हैं इस वीडियो के अंतरगत मैं आपको मैस और रिजनिंग से संबंधेत जो सेकेंड पेपर में प्रश्ण आये हैं केवल उन्हें ही डील करूंगा उनका ही हम एनालिसिस करेंगे जो की सेट एपर टू सेट ए से संबंधेत प्रश्ण संख्या 49 से लेके 100 तक है अर्थात कुल 62 प्रश्ण है ज जिकल अप्रोच क्या होती है मैस और रिजनिंग के प्रश्णों को सौल करने के लिए इसे हम सीखेंगे मैस और रिजनिंग को बिसिकली हववा माना जाता है एक प्रकार से कठीन है ऐसा माना जाता है जैसे कि CGPSC के इस पेपर 2 के लिए भी अभी यही बाते चल रही है कि ब PST के स्तर को प्राप्त करने की कोशिश की गई है जो कि सीधा यह दर्स आ रहा है कि हमें अब महनत अच्छे से करनी है अगर अभी यह हमारा पेपर गडबड हुआ है और इस मैस रिजनिंग को सुधारने के लिए हम महनत नहीं किये तो कहीं न कहीं अगले बार PST निकलने का चांस हमारा डगमगा आ जाए इसमें जो लेंगवेज का भी हिस्सा है 36 गड़ और हिंदी जैसा कि हम सभी जान रहें वह भी कोई बहुत असान था ऐसा नहीं है तो जो सेकेंड पेपर क्वालीफाइंग है तो क्वालीफाइंग है हलुआ है असा मान के अब नहीं चलना है अब इसमें हमें महनत करना है एक अच्छी अप्रोच के साथ महनत करना है और उसी अप्रोच को सिखना है और सबसे पहले तो मन से ये बात निकाल देना है कि यह कठीन होता है मेरे हिसाफ से कठीन वही है जिसे करने का हमने प्रयास ही नहीं किया दुनिया की वो सारी चीजे कठीन है तो प्रयास करते हैं सफलता जख मार के हमारे पीछे आएगी तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं मैं सारे कोश्चन आपको सॉल करके बताऊंगा जिसमें मैस और इजनिंग के अंतरगत पहला प्रश्ण है कोश्चन नमबर 39 कह रहा है कि नीचे दिये गए चार विकल्पों में से उस एक विकल्प को चुनिये जो तीसरे सब्द से ठीक उसी तरह जुड़ा हुआ है जिस तरह पहले सब्द से दूसरा सब्द जुड़ा हुआ है यह है रिजनिंग का टॉपिक एनलॉगी टॉपिक जैसे की लिखा है भूटान का संबंद जो नगल्टरम से है वैसे एरान का क्या संबंद होगा तो भई हमें पता है भूटान की करिंसी है भूटनीज इसी प्रकार इरान की currency है रियाल, अब यहाँ पे थोड़ा आपको जी के पता होना चाहिए, अगर नहीं पता, तो देखिए दिनार इरान का नहीं है, यूरो जो है वो European Countries का है, शेकल भी जो है वो फिलिस्तीन का है, यहाँ का नहीं है, अलब यह जी के आपको पता होना चाह अब इसे कुछ solve करने की तो जर्वत है नहीं जिसे solve करने की जर्वत है वो है हमारा अगला प्रश्न प्रश्न संख्या 40 क्या लिखा है किसी एक खास कूड भाषा में फीचर को यह यह लिखा जाता है प्रश्न पेपर आपके हाथ में है मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ और साथ ही साथ में प्रश्न को पढ़ रहा हूँ तो मैं सीधा लिखता हूँ कि किसी एक खास कूड भाषा मे क्या लिखा हुआ है feature F E A T U R E किसी एक कार्ट खास कुड़ भासा में F E A T U R E को क्या लिखा जाता है U V Z G F I V लिखा जाता है तो आप से पूछ रहा है character को क्या लिखा जाएगा C H A R A C T E R तो character को क्या लिखा जाएगा अब आपको option दिये गए जो भी option है तो सबसे पहला ये coding decoding topic है reasoning का सबसे पहला तो हमें एक इसमे pattern नोड़ना और उसी pattern को यहाँ पे follow करना है अब देखिए F का U हो रहा है E का V हो रहा है E का Z हो रहा है T का G फिर U का आपका F हो रहा है और R का I हो रहा है E का V हो रहा है तेक है अब यदि हमको यहाँ पे pattern नहीं समझ में आया तो जो जो same letter दिख रहे है उनको आप उठा लीजिए आपको उसमें सा answer मिल जाएगा जैसे भई यहाँ पे H है कहीं पर नहीं है C है कहीं पर नहीं A है हाँ A है A का क्या हो रहा है Z तो A का क्या होगा भईया Z यहाँ भी A का क्या हो जाएगा Z ठीक है आप कोशिस किजिए इतने option में ही ढूंडिए की कितने option ऐसे है जिसमें 3rd वाला भी Z दिया है और 5th वाला भी Z दिया है तो 3rd वाला Z है और fifth वाला Z है आपकी किस्मत तो बुलंदी पर है ऐसे सभी option है तो शली आगे बढ़ते हैं पूरा solve करेंगे भी मैं आपको ये बता रहा था कि कभी कबार आदा solve करने से भी answer मिल जाता है ये आपको हमेशा प्रयास करना है डूढने का अब देखिए E का V हो रहा है E का V हो रहा है तो जहाँ जहाँ E है E का क्या कर दो आप V R का क्या हो रहा है I हो रहा है R का हो रहा है Y और T का हो रहा है G T का हो रहा है G देखिए अभी भी आपको pattern नहीं मिला है suppose अभी भी आपको pattern नहीं मिला है लेकिन इतने letter मिल गए है अब आखरी के 3 G V I है अब देखिए ऐसे कितने option है जिसमें आखरी के 3 G V I है तो आखरी का I वाला एक लोता option है option number B आपका answer होगा option number B देखिए और हम pattern की बात करें देखिए हमें pattern नहीं मिला पर हम answer तक पहुँच गए pattern की बात करें तो ये सभी alphabet opposite है A का कहीं भी Z होते वे दिखे मतलब समझ जाना opposite हो रहा है F का opposite U होता है E का V होता है U का फिर F होता है E का V होता है उसी प्रकार आपका C का X होता है H का S होता है R का I होता है C का X होता है तो option number B is your answer बनेगा बनेगा तो 40 का होगा आपका option number B तेक है आप अभी तक किसी न किसी answer की को follow कर चुके मिला चुके लेकिन math reasoning ऐसी चीज है हमें सीखना जरूरी होता है आप मेंसे अधिकतर हो सकता है कहीं कोई solution देखके भी समझ गए होंगे लेकिन फिर भी doubt होगा सीरीज का question है सौरी सीरीज नहीं एनलोगी का question है जैसे कि आपका question number 39 था अब इस एनलोगी में हमें बताना है क्या लिखा हुआ है भाईया साथ का जो संबंद 3-3-6 से है उसी प्रकार 11 का संबंद किस से होगा देखे चार option है अब हम इसे solve करते हैं तो देखिए साथ का 3-3-6 दिख़़ा है अगर आप मैस पढ़े हैं ठीक ठाक तुरंत आपके दिमाग में आना चाहिए कि साथ का cube होता है 343 साथ का क्या cube होता है भाईया 343 और उसी में से साथ को घटा दो तो आपका आएगा 3-3-6 साथ का cube कि और उसी से साथ को घटा दिये वही अगर यहाँ पर follow करोगे तो 11 का cube होता है 1331 और उसी से 11 को घटा दिया जाए तो आपका answer होगा 1320 क्या आपके प्रश्न में किसी option में है 1320 जी हाँ 1320 option में है तो आपका answer होगा option number C clear हो रहा है अब ये pattern तुरंद कैसे पकड़ाया ये topic सीखने के बाद reasoning की कोई भी book उठा के कम से कम 200-200 प्रश्न होते है 100 प्रश्न आप रगड़ के practice कीजिए आपको तुरंद pattern तेजी से समझने आए clear है और और असानी से तेजी से कैसे जाने pattern के लिए आप हमारी सकार एकड़मी की mess reasoning की कख्चाओं को join कर सकते है online, offline, offline दोनों कख्चाओं आपके लिए बहतर रहें तो चलिए आगे चलते है अब आते हैं प्रश्न संख्या 42 42 प्रश्न संख्या 42 समय यह कह रहा है कि रवी श्वेता का भाई है जोती नीलम की बहन है श्वेता रोहित के पिता की पुत्री है नीलम शुभास की पुत्री है जोती रवी की माँ है महेश नीलम की एक मात्र बहन का पती है सुभास रोहित का सुभास से क्या संबंद है तो इसमें आपको एक डाइग्राम बनाना पड़ेगा कैसे बनाना है दिखिए आप सबसे पहले लिंक कीजिए रवी श्वेता का भाई है लिख दीजिए बहुत ही असान तरीके से लिख दीजिए क्या ये लिख दीजिए रवी रवी भाई है किसका श्वेता का लिख देना है बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है एकदम सिंपल तरीके से लिख देना है फिर अब रवी और श्वेता से कोई लिंक है क्या अगला लाइन जोती नीलम की बहन है यहां जोती और नीलम तो अभी नहीं बना सकते श्वेता रोहित के पिता की पुत्री है हाँ यहां पे कुछ लिंक हो रहा है क्या बोल रहा है श्वेता जो है एक कोई रोहित है रोहित के कोई पिता है उसकी जो पुत्री है वो श्वेता है रोहित के कोई पिता है उसकी पुत्री जो है श्वेता यानि यह तीनों भाई भैन हो गए अपने आपस में रवी रोहित और श्वेता आगे पढ़ते हैं नीलम सुभाज की पुत्री है अभी नहीं बना सकते जोती रवी की मा है रवी की जो मा है वो जोती है रवी की जो मा है वो कौन है भया जोती है याने कि ये जोती और ये जो आदमी होंगे इन लोग क्या होंगे भई हस्बेंड वाइफ होंगे ति इसी बात है न भई इसके इन लोग बच्चे है ये मा है त husband wife है तो होंगे न कानूनन तोर पे husband wife है फिर लिखा है महेश नीलम की एक मात्र बहन का पती है महेश नीलम की एक मात्र बहन का पती है जोती रवी की माँ है अच्छा जोती मिल गई अब फिर दूसरी लाइन में हम आते हैं जोती जो है नीलम की बहन है जोती जो है वो नीलम की बहन है ये दोनों आपस में बहन है तेखे और एक लाइन छुटा होगा जिस से अब यह पूरा हो जाएगा तो पहला रवी श्वेता का भाई है हमने बना लिया जोती नीलम की बहने हमने बना लिया श्वेता रोहित के पिता की पुत्री हमने बना लिया नीलम शुभास की पुत्री है नीलम जो है भईया वो शुभास की पुत्री है नीलम जो है वो कौन है शुभास की पुत्री है जोती रवी की माहे हमने बना लिया महेश नीलम की एक मात्र बहन का पती है नीलम की एक मात्र बहन और इसका पती तो ये है खाली स्थान यानि कि ये खाली स्थान ही कौन होगा महेश नीलम की एक मात्र बहन का पती है तो रोहित का सुभास से क्या सम्मन्द है ये है रोहित, ये है सुभास, यानि सुभास की बेटी की बहन, यानि सुभास की बेटी का पती, यानि की ये क्या है भीया, नाती है, और नाती की जगा यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, पौत्र, यानि की ग्रैंड सन, तो आपका अंसर क्या होगा भीया, option number B, पौत्र, बहु और चमालिस के लिए निर्देश देखी निर्देश वाले question जो होते हैं जो एक कहानी से दो या दो से अधिक प्राश्ण बनते हैं इन्हें तो जरूर बनाणा चाहिए क्यों क्यों क्योंकि इसमें समय आपको एक बार देना होता है लेकिन प्रश्ण ज्यादा बनते हैं तो यह है आपका डायरेक्शन से संबंदित है ए बी सी डी एफ जी एच आई नौ बिंदू है चलिए कहानी पढ़ते जाते हैं और इसे हम सॉल करते जाते हैं यह प्रश्ण आपके पास है ऐसा में उम्मीद रख रहा हूं तो प्रश्ण लिखा हुआ है ए बी सी डी एफ जी एच और आई नौ बिंदू है फिर आगे कहानी लिखा हुआ अरेंज उन्हें कर रहा है हम अरेंज करते हैं सी बी से दो किलो मिटर पूर में है डारेक्शन तो सभी को पता है पूर्व पश्चिन उत्तर औ आप अवेर हैं और किसी भी टॉपिक को अच्छे से पढ़ने के लिए आप क्लास को जोईन कर सकते हैं पहले भी मैंने कहा है तो आप टॉपिक से अवेर है इस उम्मीद के साथ मैं इसका अनलेसिस कर रहा हूं तो चली हम इसे ड्रॉ करते हैं क्या लिखा हुआ है सी बी से दो किलो मिटर पूरू में है कि भई जो सी है वो बी से दो किलो मिटर पूरू में है ए बी से एक किलो मिटर उत्तर में है और एच ए से दो किलो मिटर दक्षिण में है यानि यहां से एक और आगे जाएंगे a से 2 km दक्षिड में है भाई ह, तो 1 हो गया और ये 2 हो गया, तो a से 2 km दक्षिड में h हो गया, ठेक है G H से एक किलो मिटर पस्चिम में है H से एक किलो मिटर पस्चिम में कौन है भाई G ठीक है G H से एक किलो मिटर पस्चिम में है जबकि D G से तीन किलो मिटर पूर में है D से तीन G से तीन किलो मिटर पूर यानि कि एक ये और दो ये यानि कि ये दो और रहेगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका D D G से 3 किलो मिटर कहां है पूरो में है ये आपकी पूरो दिशा हो गई ठीक है और F G से 2 किलो मिटर उत्तर में है F जो है G से 2 किलो मिटर उत्तर यानि ये 1 और ये 2 तो यहाँ पर कौन आ जाएगा F और यह distance क्या होगया भहिया 2 km F G से 2 km उत्तर में I, B और C के मद्द में है I जो है B और C के मद्द में है y안ने यहाँ पर I है यहाँ पे ट्फाई बना दो और E H और D के मद्द में है E जो है H और D के मद्द में क्लियर कि सारे डिस्टेंस हो गहें ? यानि e के लावा इधका एक होगा इधर आपका एक होगा इसका प्रशन से पढल हो रहा है प्रस्ट पर लिये कुछ भी mismatch नहीं हो रहा है बहले दोनों चांसर आई इन में से कोई नहीं microorganism पढ़ लेते हैं एक बार फटा फट C B से 2 km पूरू में है C B से 2 km बिल्कुल सहीं बना है A B A B से 1 km उत्तर में है A B से 1 km जी हां सहीं है और H A से 2 km दक्षिड में है और H जो है A से 2 km दक्षिड है जी हां सहीं है G H से 1 km पस्चिम में है G S 1 km पश्ची में जी हाँ बिलकुल सही है जबकि D G से 3 km पूर है जी हाँ ये भी सही है F G से 2 km उत्तर में G से 2 km उत्तर में F है जी हाँ ये भी सही है I B और C के मद्ध में है E H और D के मद्ध में पूरा exact बना है मतलब प्रश्ण जो भी पूछे है हमारा आशर सही ही आएगा हाँ अगर सही बनाएंगे तो जैसे प्रश्ण 1 क्या लिखा है E और I के मद्ध दूरी क्या है तो भई E और I के मद्ध दूरी है 1 km की तेक है E और I के मद्ध दूरी क्या है 1 km आपका option है 1 km का ही दूरी है 1 km है क्या option में नई इन में से कोई ने टिक मार देना है जनरली इन में से कोई ने option मिलता है तो हम घवरा जाते हैं पर हम तो दुद्दो बार पढ़के चेक कर लिए ना भाई घवरानेक जरुवत नहीं है option number D 43 का फिर 44 E और F के मद्द क्या दूरी है E और F के मद्द दूरी हमें निकालना है यानि कि हमें ये distance निकालना है E और F के मद्द दूरी यानि कि हमें एक तिरची दूरी निकालना है और थाग पैथा गोरस ठ्योरम लगेगा ये आपका right angle, triangle some control बनेगा इसमें ये कर्ण होगा ये लंब होगा ये अधार होगा तो कर्ण का वर्ग कर्ण का वर्ग यानि कि क्या E F का वर्ग बरावर आजाएगा क्या E G का वर्ग प्लस G E का वर्ग E F Sorry E F का वर्ग बरावर F G का वर्ग प्लस GE का वर्ग यही है पैथा गुरस्तियोरम इस त्रिभूज में लगा दी हम GEF त्रिभूज में तेक है तो EF का वर्ग यही EF तो हमें निकालना है EF is equal to क्या होगा root over अब FG की लंबाई क्या है 2 का वर्ग धन GE की लंबाई क्या है 1 और 1 किता 2 का वर्ग याने की क्या जाएगा root over 4 plus 4 याने की EF बराबर root over 8 याने की क्या 2 root 2 क्या 2 root 2 कहीं किसी option में है तो हाँ 44 का option number C 44 का option number C 2 root 2 is your answer बनेगा बनेगा चलिए आगे चलते है 44 के बाद आते है question number 45 और 46 दोनों सिलोगिज्म का question है हिंदी में इस topic को न्याय कहते है बहुत ही सरल प्रशन आया है देखते हैं इसे देखे इसको बनाने की कई method है मैं आपको सबसे standard method जो wind डाइग्राम है उससे बता रहा हूँ हाला कि जो हमारा method है हमारे method से orally solve हो जाता है कैसे orally solve हो जाता है वो भी हम अभी बताते हैं कथन लिखा है सभी पुरसकार पदक होते हैं दूसरा कथन लिखा हुआ है कुछ पुरसकार प्रमाड होते हैं निशकर्स है अगर हम इसे orally बनाए कुछ प्रमाड पत्र पुरसकार होते हैं तो देखिए कुछ पुरसकार प्रमाड पत्र होते हैं तो कुछ प्रमाड पत्र पुरसकार तो होंगे इसलिए पहला सही ही इसके लिए तो किसी मैथट की जरुवत नहीं दूसरा कुछ पदक पुरसकार होते हैं तो देखिए पदक पहले कथन में है और पुरसकार दूसरे कथन में है दोनों positive है और हमेशा सभी और कुछ का आंसर कुछ आता है इसलिए सही है अब सुनने में पटांग लग रहोगा जी हाँ क्योंकि method आपने सीखा नहीं है तीसरा कुछ प्रमाड पत्र पदक होते हैं तो प्रमाड पत्र पदक होते हैं जी हाँ सभी और कुछ का आंसर कुछ आता है इसलिए यह सही अब यह समझ में नहीं आया अब common method में मैं आपको बताता हूँ wind diagram method क्या लिखा हुआ है सभी पुरसकार पदक है यहीं बनेगा इसका wind diagram और कुछ पुरसकार कुछ पुरसकार जो है वो क्या है प्रमाड है अब पहला निषकर से दिए आप देखोगे कि कुछ प्रमाड पत्र पुरसकार है कुछ प्रमाण पत्र पुरसकार है जी हां पहला सही है दूसरा कुछ पदक पुरसकार है हां पदक का कुछ हिस्ता भई पुरसकार है दिख रहा है पदक का कुछ हिस्ता पुरसकार है दूसरा भी सही है तीसरा कुछ प्रमाण पत्र पदक होते हैं कुछ प्रमाण पत्र पदक हो सकते हैं जी हां पीसरा भी सहीं है इस प्रकार सभी सहीं है आपका 45 का आएगा option number 1 निश्कर्स 1-2-3 कखनों की अनुसार है सभी सहीं है बनेगा ठीक है इसी प्रकार आते हैं 46 में 46 भी सिलोगिज्म का question है इसे भी मैं विन डाग्राम से आपको पहले बताता हूँ क्या लिखा हुआ है सभी कुत्ते शेर होते हैं क्या लिखा है भाईया ये सभी कुत्ते हो गया और ये शेर हो गया सभी कुत्ते शेर होते हैं कोई हाती शेर नहीं है यानि कि जो हाती का गोला रहेगा वो बिलकुल अलग बनेगा अब पहला निश्कर साब पढ़ोगे कोई कुटा हाती नहीं है कोई कुटा हाती नहीं है जी हाँ बिलकुल सही है क्यार कोई कुटा हाती नहीं है दूसरा लिखा है यानि कि पहला वाला हमें सही मिल गया है साइड में नोट कर लेना एक्जाम में भी सॉल करते समय दूसरा कोई शेर कुट्टा नहीं है दूसरा क्या लिखा हुआ है कोई शेर कुट्टा नहीं है बैया शेर के अंदर ही कुट्टे हैं तो कोई शेर कुट्टा नहीं है वाला क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा दूसरा तीसरा कुछ हाती कुट् कुन सा option है ऐसा है option number C सिर्फ निश्कर्स एक कथनों के अनुसार है क्या है सिर्फ निश्कर्स एक कथनों के अनुसार है देखें चलिए तो 46 का होगा option number C किसी परकार आते है 47 question number 47 में आते है 47 में ये भी coding decoding का ही question है इसमें क्या कह रहा है कि army को आर, एम, वाग, आर्मी को किसी code भासा में 59 0, 65, 125 लिखा जाता है तो उसी परकार नेवी को उसी code भासा में क्या लिखा जायए तो उसी प्रकार नेवी को उसी code भासा में क्या लिखा जाएगा तो देखिए हमें यहाँ पैटन पहचानना है उस पैटन को फॉलो करना है अब देखिए यहाँ पे चार लेटर है और यहाँ पे एक दो तीन चार पांच चार साथ आठ नमबर है याने कि इनके कोड से यह कोड नहीं बन रहा है उस कोड के साथ कुछ न रेकुलेशन हो रहा है तभी यह बन रहा है क्योंकि भाईया एक आगे पीछे 5 और 9 तो होता नहीं है आर के आगे पीछे 0 और 6 तो होता नहीं है आर का कोड अठारा होता है अठारा को कुछ भी करो 06 नहीं आएगा पीन से जवरन थोड़ीन भाग दे दोगे अच्छा माल वेलो तीन से भाग दे रहे हो तो एक फाइब नाइन तो ऐसा आना नहीं है तो भाई इनके कोड से डायरेट कोई रिलेशन तो नहीं यह बात तो तय है हाँ लेकिन जो है कोड से है क्योंकि नंबर से ही क्या बन रहा है आपका अलफाबेट से ही क्या बन रहा है नंबर अब ऐसे ही यहां पर Y है और आखरी में 25 है और 125 है तो यहां Y है और आखरी में 25 और समझ लो 125 ऐसे कितने option है जिसमें आखरी में 25 और 125 है तो भाई ऐसे दो option है option number B और C जिसके अंत में क्या है आपका 25 और 125 है clear हो रहा है ठीक है ठीक है भाई वैसे ही A शुरू में है यानि यहाँ Y के साथ या तो 25 या तो 125 आएगा अब हमारे दोनों अप्षन में 125 है तो हम 125 ले लेते हैं अभी भी हमें पैटर्न नहीं समझ में आया है हम केवल आंसर ढूंडने कोशिश कर रहे हैं तो ऐसे दो अप्षन हमको मिले 125 और 125 वाले तो दोनों को चलो आपके लिए लिख देता हूँ 90 62 20 और 70 51 10 यह है आपके दोनों अप्षन आंसर यही दोनों होंगे क्योंकि Y का आखरी इधर 25 125 था और इधर भी Y का 125 है तेक है वैसे यदि में एक ही बात करूत है यहां फाइब या फाइब नाइन फाइब या फाइब नाइन है वैसे यह सेकेंड नंबर में ए है यहां सेकेंड नंबर में कहां कहीं फाइब दीख रहा है क्या यह पूरे में कहीं फाइब दीख रहा है क्या नहीं दीख रहा है लेकिन यहां पर दीख रहा है यहां A था तो यहां कहीं 5 था यहां A था तो यहां पर 5 है इसमें नहीं है यह गलत है आपका आंसर यही है और यह है आपका क्या option number C डेफिनिटली आपका आंसर यही है आप इसके साथ आगे बढ़ सकते हैं और ध्यान देंगे अभी तक पैटन नहीं मिला है न हमने केवल एक तुक्का बिढ़ाया है एक लोजिकल अप्रोश फॉलो की आंसर को डूड़ने के लिए लेकिन पैटन अभी तक नहीं मिला है अब चली अब मैं आपको पैटन बताता हूं और यह पैटन कैसे पता चलेगा ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करके देखिए बीना महनत की कुछ नहीं मिलता महनत करना पड़ेगा हमें पैटन फट से क्यों दिख गया क्यों कि धेर सारे प्रश्णों का हमने प्रयास किया है थेर सारे प्रश्णों को सॉल करने का प्रयास किया है तो इसका पैटन है A, A का कोट क्या होता है 1 और सभी में क्या हो रहा है 5 का कोट तो 5 एकम 5 R का code होता है 18 18 में 5 का गुणा याने की क्या 90 M M का code होता है आपका 13 13 में 5 का गुणा याने की 65 Y का code होता है 25 और 25 में 5 का गुणा याने की 125 देखें तो उसी प्रकार यहाँ पे भी आपका हो रहा है क्या अब यह वाला तो नहीं होगा तो N N का code होता है 14 तो 14 पंचे 70 उसी प्रकार A A का code होता है 1 तो 1 पंचे 5 V V का code होता है आपका 22 तो 22 पंचे 110 और Y का 25 पंचे 125 यह है आपका pattern तेक है तो sir हम कैसे पकड़ेंगे pattern वही जवाब जादा से जादा प्रशनों का प्रयास करें और अपनी maths और reasoning की logical approach को strong करने के लिए सीखने के लिए अच्छे अच्छे तरीके maths और reasoning के सीखने के लिए आप सकार academy को join कर सकते हैं मैं ही वहाँ पे आपको पढ़ाऊंगा maths reasoning ठीक है अब मेरी guarantee है कि CGPSC व्यापम E1 railway जैसे exam में जो प्रशन पूछे जाते हैं आप 90% प्रशन guaranteed सहीं बना कि आएंगे 100 में से 100 हम भी नहीं बना सकते क्योंकि हमेशा कोई न कोई नया प्रशन आपको exam में दिखेगा लेकिन 90% प्रशन आप हमेशा सहीं बनाएंगे तो चलिए इसी में आगे बढ़ते हुए आगे जो हमारा प्रशन है वो है प्रशन संख्या 48 to 52 ये 5 प्रशन है और ये पजल है इसको बहुत प्यारी सी अप्रोच के साथ मैं आपको बताऊंगा बहुत कम समय लेते हुए और उस समय को देने से सीधे 5 प्रशन सौल होंगे इसलिए पजल को देखते सा छोड़ नहीं देना है कुछ लोगों का कहना है कि यहां गलत है आयोग का अंसर चेक किया जाएगा लेगिने कुछ भी गलत नहीं है बिल्कुल सही है क्या है कैसा है कैसे सौल होता है पजल को सौल करने की क्या actual approach बनी चाहिए इसे हम देखेंगे अगले वीडियो में देखेंगे तो इसे हम धीरे-धीरे करके वीडियो में देखेंगे मैं इसे और एक घंटे या तीन घंटे के वीडियो में भी मैं इसे एक साथ बना सकता हूं लेकिन नहीं आप भी आराम से देखिए हम इसे छोटे-छोटे वीडियो क माध्यम से देखते जाएं तो चलिए आज के लिए मैं इतने ही रखता हूं अगली प्लास में या अगले वीडियो में हम प्रश्ण संख्यार मिला होगा ठेक है जो एक्जाम दे चुके हैं उन्हें पता चला होगा कि क्या गलतिया हमने की है और जो आगामी परिक्षा में सम्मेलेथ होने वाले हैं उन्हें बहुत कुछ सिखने को मिला हुगा कि हमें किस अपरोच को फॉलो करना है और क्या गलतिया नहीं करना है आपको महत्तपूर्ण स्वस्तर है सुरक्षेतर है थैंक यू